कार्यालय हिंदी और बोलचाल की हिंदी में अंतर स्पष्ट करें। कार्यालय हिंदी जो कार्यालय में बोलचाल के लिए प्रयोग किए जाते हैं, उसे बोल कार्यालय हिंदी कहते हैं। यानी कार्यालय में जो कार्यालय के काम के लिए प्रयोग किए जाते हैं, उसे कार्यालय हिंदी और बोलचाल की हिंदी जो आम आदमी बोलचाल के लिए प्रयोग करते हैं, जैसे कि सभी जगह बाज़ार, घर आदि में प्रयोग करते हैं, उसे बोलचाल की हिंदी कहते हैं। आज जानेंगे बोलचाल की हिंदी और कार्यालय हिंदी में मुख्यतः क्या क्या अंतर है उसके बारे में। सामान्य हिंदी और कार्यालय हिंदी दोनों ही हिंदी भाषा का प्रमुख रूप है, परंतु अपने अलग अलग व्यवस्था क्षेत्र में प्रयुक्त होने के कारण इसके बीच कुछ अंतर है। जैसे ये कार्यालय हिंदी और बोलचाल की हिंदी दोनों ही हिंदी के रूप है, लेकिन इसका क्षेत्र दोनों का अलग अलग है, इसीलिए दोनों में कुछ अंतर देखने को मिलता है। सामान्य हिंदी का प्रयोग आम आदमी दैनिक बोलचाल के रूप में करता है, इसीलिए इस बोलचाल की हिंदी कहा जाता है। ठीक उसके विपरीत कार्यालय हिंदी का प्रयोग कार्यालय के चार दीवारियों के भीतर कुछ लोग ही इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि कार्यालय क्षेत्र एक सीमित क्षेत्र होता है, इसीलिए इसका सीमित क्षेत्र होता है, और बोलचाल की हिंदी का एक व्यापक क्षेत्र होता है, बड़ा भाग होता है, लोग ज़्यादा मात्रा में इसका प्रयोग करते हैं। इसका इस दृष्टि से देखा जाए तो सामान्य हिंदी का प्रयोग क्षेत्र अत्यंत विस्तृत है, जबकि कार्यालय हिंदी का प्रयोग क्षेत्र सीमित होता है। सामान्य हिंदी और कार्यालय हिंदी के बीच एक महत्वपूर्ण अंतर उसके भाषा व्यवहार संबंध में है। सामान्य हिंदी में व्यवहार में अनौपचारिकता हो सकती है, लेकिन कार्यालय हिंदी चाहे वह किसी भी प्रयोग से संबद्ध हो, औपचारिक होती है। औपचारिकता के कारण कार्यालय हिंदी में शब्दावली और वाक्य रचना भी हो सकता है। सामान्य हिंदी में अंतर होता है। कार्यालय हिंदी में वाक्य विन्यास में बोलचाल की सहजता तो होती है, लेकिन उसके साथ साथ एक तरह की सतर्कता और स्वदेशीता होती है, जो उसे आम बोलचाल की भाषा से अलग स्वरूप प्रदान करती है। बोलचाल की हिंदी और कार्यालय हिंदी के बीच एक महत्वपूर्ण अंतर यह है कि बोलचाल की हिंदी की अपेक्षा अनुसार सदृशता या शब्दों में घुमाव फिराव का प्रयोग हो सकता है, लेकिन प्रयोजनमूलक भाषा में आश्रितता और स्पष्टता बेहद जरूरी है। ये थे कार्यालय हिंदी और बोलचाल की हिंदी में मुख्यतः अंतर।